राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज के हमारी कहानी का नाम है सबक। संडे का दिन था, सुबह के छह बज रहे थे। अंदर रसोई में से बर्तन पटकने की आवाज साफ सुनाई दे रही थी। जानती हूँ कि ये आवाज क्यों आ रही थी। यूं तो सप्ताह भर मम्मी जी आठ बजे से पहले अपने कमरे में से निकलकर बाहर ही नहीं आती। जब तक उनके कमरे में गर्मा गर्म चाय न पहुंच जाए तब तक वो उठती ही नहीं। पर जैसे ही संडे आता है, अपने आप पता नहीं कैसे उनकी नींद खुल जाती है, कुछ न कुछ काम करना शुरू कर देती है। एक यही तो दिन होता है जब बिना चाय के भी उनकी नींद खुल जाती है। पर आज भी मेरा उठने का मन नहीं था। सोचा और दिन तो सुबह से रात तक चक्कर घिरने की तरह घूमती ही रहती हूँ, आज कुछ भी हो जाए आराम से ही उठूंगी। और वैसे भी कल रात को जो कुछ हुआ है उसके बाद तो इस घर के लोगों को सबक सिखाना जरूरी था। लेकिन मैं तो भूल ही गई थी कि मेरे पास में ही उन माता जी का श्रवण कुमार सो रहा है। रोज वो उठाए से नहीं उठता, लेकिन संडे के दिन बर्तनों की आवाज सुनकर ही उठ जाता है। उठते से ही मुझे झकझोर कर बोले, अरे उठो, माँ अकेले किचन में काम कर रही है और तुम यहाँ बिस्तर पर पड़ी हो, कुछ तो लिहाज करो उनकी उम्र का। जाओ जाकर उन्हें चाय बनाकर दे दो और मेरे लिए भी चाय बना दो। पता नहीं भगवान ने बेटे को कैसी आंखें दी है। जब तक उसकी शादी नहीं होती है तब तक उसकी माँ उसके छोटे से छोटे काम करती है, तब उसकी माँ उसे बुजुर्ग नजर नहीं आती। लेकिन जैसे ही बहू घर आ जाती है, पचपन साल की माँ भी बुजुर्ग हो जाती है। एक बार तो मन में आया कि कह दूं कि आपकी माँ है, कभी आप ही सेवा कर लिया करो, पर अभी नहीं। अपनी उन्हीं निंदी आंखों को लेकर मैं रसोई में गई तो देखा सासू माँ तो रसोई फैलाकर बैठी हुई है। शायद इन्हें आज सफाई का चस्का चढ़ा है। अब बताओ, ये भी कोई बात हुई भला? जो महिला रसोई में कदम भी नहीं रखती, जिसे ये तक नहीं पता कि किस डिब्बे में क्या रखा हुआ है, आज उसे सफाई का चस्का चढ़ा है। और चस्का भी ऐसा कि सारे डिब्बे रसोई के फ्लोर पर आ चुके हैं। शादी के एक साल में इतना तो समझ ही चुकी हूँ कि संडे को इन्हें कोई ना कोई काम फैलाकर बैठना ही है और फिर मेरा पूरा संडे बर्बाद करना है, क्योंकि ये सिर्फ काम फैलाती है और फिर समेटने का काम तो मेरा होता है, कोई और तो हाथ लगाता भी नहीं है। यहाँ तक कि बाहर के हॉल और अपने कमरों की सफाई तक नहीं करते। सुबह से शाम ये सब करते हुए मेरा पूरा दिन बर्बाद हो जाता है। ऊपर से संडे के दिन इन लोगों की फरमाइश सो अलग, वो भी पूरा करना होता है।
सबकी ऐसी ऐसी अलग अलग चीजें खाने की इच्छा होती है। जैसे मैं यहाँ फूड स्टॉल खोलकर बैठी हूँ, बस ऑर्डर देती जाओ और मन मुताबिक सब कुछ तैयार हो जाएगा। भाई माना कि तुम्हारा संडे है तो मेरा भी तो संडे है। अरे मैं भी तो जॉब करती हूँ, सप्ताह भर घर और बाहर चक्कर घिरने की तरह घूमती रहती हूँ, तो मुझे भी तो संडे मनाने का हक है। ऊपर से इन सबको तो इनका सामान तैयार मिल जाता है, पर मुझे मुझे तो जॉब पर से लौटने के बाद भी काम करना होता है। ऊपर से माँ जी ने अपने इन राजदुलारों और राजदुलारी को इस तरीके से पाला है कि अपना सामान भी अपनी जगह पर नहीं रखते। आधा घर तो खुद इनके कारण फैला होता है, पर बहू को ही टोकना है कि बहू थोड़ा घर पर भी ध्यान दिया करो, देखो लोगों के घर कैसे चमकते हैं। अब इन्हें कौन बताए कि हमें भी चमकते हुए घर में रहने की आदत है, पर एक ही इंसान, कोई सुपर पावर तो है नहीं मेरे पास कि छड़ी घुमाई और काम हो गया। खैर अभी मैं सोच ही रही थी कि जैसे ही मुझे रसोई के दरवाजे पर खड़े देखा, सासू माँ का आलाप शुरू हो गया। पूरा रसोई फैला रखा है, ऐसा नहीं है कि कुछ ढंग की साफ सफाई तो कर ले। लोगों के घर देखो कैसे चमकते हैं और एक हमारा घर देखो ना, मैं लगू काम पर तो घर में कोई काम ही नहीं होगा। थोड़ा सा घर पर भी ध्यान दिया करो। संडे के दिन सासू माँ में इतना दमखम कैसे आ जाता है, समझ में ही नहीं आता। इनकी सुपर पावर संडे के दिन ही क्यों जागृत हो जाती है, समझ नहीं आता। और दिनों तो घुटने का दर्द, कभी सिर का दर्द, तो कभी क्या। अब कौन दिमाग लगाने जाए। चुपचाप पतीला उठाया और चाय चढ़ा दी। चाय बनाकर एक कप सासू माँ को पकड़ाई और दूसरी कप हॉल में बैठकर अखबार पढ़ते पति देव को देकर और अपना कप लेकर अपने कमरे में आ गई। बाकी के दो सदस्यों देवर और ननद का जागना अभी बाकी था, तो उनके लिए चाय नहीं बनाई। तभी अचानक बर्तनों की आवाज तेज हो गई। शायद सासू माँ हमेशा की तरह सोचकर बैठी थी कि मैं रसोई में साफ सफाई में लगूंगी, पर मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। मैं सुकून से अपनी चाय पी रही थी। आखिर उन्हीं का तो कहना है कि मैं घर पर ध्यान नहीं देती। अभी तक तो सिर्फ पड़ोसी और रिश्तेदारों से ही कहती थी, तब तो चुप रह लेती थी कि अरे अपना ही तो घर है, कोई बात नहीं। पर कल जब मेरे माता पिता भाई के साथ नई नवेली भाभी यहाँ आई, तब नई भाभी के सामने भी कितनी आसानी से उन्होंने नई भाभी के सामने कह दिया, अरे मेरी किस्मत में कहाँ बहू का सुख लिखा है, मैं तो अकेले ही पूरा घर संभालती हूँ। तुम्हारी ननद रानी को तो इतनी फुर्सत नहीं है कि थोड़ा घर पर भी ध्यान दे ले।
अब देख लो तुम खुद ही, उसे तो ये तक नहीं पता कि मेरी दवाइयाँ कहाँ रखी है। वो भी सिर्फ इसलिए कि उस समय माँ जी ने खाना खाने के बाद मुझसे अपनी दवाई मांगी और मुझे उनके कमरे में वो दवाई नहीं मिली, तो मैंने ये पूछा कि मम्मी जी आपकी दवाई कहाँ रखी है। बस इसी पर सबके सामने मुझे इतना कुछ सुना दिया, जबकि उनकी खुद की आदत है कि वह जिस जगह दवाई लेती हैं उसे वहीं रखती हैं। पर ये बात मुझे गहरे तक दिल में चुभ चुकी थी। जहां ननद और देवर दांत फाड़कर हंस रहे थे, वहीं पति सुनकर भी बहरे हो चुके थे। बस तब से मैंने ठान लिया कि अब तो जवाब देना जरूरी हो गया है, या तो सब मिलजुल कर काम करो, अन्यथा हमसे अकेले कुछ नहीं हो पाएगा। खैर पता नहीं बाहर सासू माँ ने पति देव से क्या कहा कि वो दौड़े दौड़े मेरे कमरे में आ गए। तुम अभी तक चाय ही पी रही हो, रसोई में कितना काम फैला हुआ है, माँ अकेली काम पर लगी हुई है, जाकर फटाफट काम करवाओ और फिर नाश्ते की तैयारी करो, और अभी तक तुमने मशीन भी नहीं लगाई, सबके कपड़े भी तो धुलने बाकी है। मैं फिर भी चुप रही, एक नज़र बस पति की ओर गौर से देखा और फिर वापस अपनी चाय की चुस्कियों में मग्न हो गई। अरे मैं तुमसे ही कह रहा हूँ, किसी और से नहीं। अच्छा, आपको सुनाई भी देता है? मुझे तो लगा आप बहरे हो। पतिदेव समझ गए थे कि रात की बात का मुझे बुरा लग चुका है और आज मैं फैसले के मूड में आ चुकी हूँ। देखो, क्यों कल की बात को पकड़कर बैठी हो, माँ अकेली काम में लगी है, उनकी मदद करो। देखिए पतिदेव, रसोई की साफ सफाई तो हम कर देंगे, हमें कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन नाश्ता बाहर से मंगवा लीजिए। अरे लेकिन आज तक तो नाश्ता कभी बाहर से नहीं आया, फिर आज क्यों? बस जो आज तक नहीं हुआ है वो अब से होगा। अगर सब मिलजुल कर काम करेंगे तो ही मैं काम करूंगी, अन्यथा मैं भी आराम कर रही हूँ। कपड़े धुलने के लिए मशीन ननद जी भी लगा सकती हैं और घर की साफ सफाई आप दोनों भाई मिलकर कर सकते हैं, और नाश्ता अगर घर पर बनवाना है तो मम्मी जी बना सकती हैं। वैसे भी वो अकेली घर संभाल सकती हैं, तो नाश्ता तो उनके लिए कोई बड़ी बात है नहीं। और वैसे भी सिर्फ बहू ही घर पर ध्यान क्यों देगी, घर सबका है तो ध्यान सब देंगे। मेरा रवैया देखकर पति देव कमरे के बाहर निकल गए। थोड़ी देर बाद बर्तनों के साथ साथ माँ जी की भी आवाज़ तेज हो गई।
दो और सदस्यों की आवाज़ आने लगी। शायद वो लोग भी जाग चुके थे। बाहर शोर बढ़ता जा रहा था, पर मेरे मन में बड़ी शांति थी। अपनी उसी शांति के साथ में उठी और जाकर रसोई की सफ़ाई करने लगी। देखा तो घर का काम भी हो रहा है। सामान ज़ोर ज़ोर से पटकते हुए ही सही, पर हो ज़रूर रहा था। चार पाँच दिन लगे, लेकिन जब घर वालों को समझ में आ गया कि अब मैं अपना रवैया बदलने के मूड में नहीं हूँ तो अपने आप ही सब लोग खुद काम कर लेते थे। अब घर चमकता था, क्योंकि अब सब लोग मिलजुल कर घर पर ध्यान रखते थे। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना। और इस कहानी पे आपकी क्या राय है हमें comment करके ज़रूर बताना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।